आज फिर कोशिश करांगे कुछ बच्चे जड़े जड़े जानना चाहूं दे सी अस्ट्रेलिया नो लेके कुछ बच्चे जड़े क्वेरिस कर रे सी न्यूजिलेंड नो लेके उना दे स्वाल अपने एक्सपर्ट तक सांजे कर पाईए आस्ट्रेलिया ते न्यूजिलेंड दे एक्सपर्ट नो अज सदा दिता गया इस शो दे विच उस डिसकेशन नो लेके अपनी एक्सपर्टाइज दे सद के तो आप दे लिए जिड़े के पिछले काफी समय तो इस इंडस्ट्री दे विच जिड़ा अपना रूल अदा कर दे आ रहा है ने काफी वदिया सविसेज दे दे आ रहा है और न्यूजिलेंड दे गल करिये ता एंजड डारे मेंबर भी ने ऐस्टेलिया दे गल करिये ता उन्हा को लैक्स विज़ा आफिसर दे टीम भी रही है काफी वरी उन्हाने इस से लिड़ा के उन्हाने अपनी गल्ना भी संजिय की थी अपरच्णिटिटी तो मेरे नाल उन्हान दे सधार्थ जी ते ऑस्टेलिया टीम भी हैड भूमीका गंबीर जी इनाल ने पहले स्वागत कर दिया नाल था अमीका है सिधार जी बहुत स्वागता है तेक्या मंगें गलकरांगे जी अस्टेलिया ते New Zealand कोई मां देशिदा नियुश्टया कर रहा है तो तो किया स्वाणाना थे अपनी स्वाल पर चाओना चाहूने है अमन जी, बहुत ज़ादा बच्चों को चल रही है यहां पर हमारे कि अभी नया रूल आ रहा है जो अभी अनॉंस्मेंट भी हुई है कि जाएंगे जाएंगे जिसे अभी 457 बंद बंद रहा है वो फॉजिजन है कि वो स्टुड्ट विजा बच्चे नहीं आप्ट करना चाहरे है पंजाब में बहुत जारा बच्छे नहीं बंद हो गया है क्या करेंगे वहाँ जा कि पोस्टुडी वर्क राइट नहीं मिलेगा त को अब बच्चे नहीं चाहते हैं जा गलगा हjenigen हम बताना चाहते हूंकी यह अग्टना चाहते हैं कि यह पढम्ने के लिए गाहे जाए इस पादू सब्धा का लाई चाहते हैं कि अपढ़ने के लिए सुड़ी कि और अगे आगे श्तुड़ी वर्क राइट वड़े के स्टुडेंट नो लेके कोई चेंजिस नहीं है कुछ रूल जन रेगुलेशन वो लास्ट यरी चेंज हो गए थे जो एसेस वे एक एंडर राए थे उसके अलावा भी कोई स्टुडेंट वीजा के अंडर काटेगरी अंडर कोई चेंज नहीं लाया गया है अगर युनिवर्स स्टुडेंट वीजा काटेशन होई काफी जएदा उन पर मोट किता गया वीजा वीजा काफी आए बट जदो एसस वीएफ चेंज किता गया सिंप्लिफाइट सुडेंट वीजा जड़ा फ्रेम है और फ्रेमवक है उदे बेच ऑन दे नाल न्यूज अलाग सी किया आट सालों तो वीजा कर रहे हैं लेकिन मैंने यह नहीं देखा है कि बच्चों का क्रेस कमुआ पंजाब में बहुत क्रेस कम हुआ है क्यूंकि वहां पे सही क्वालिफिकेशन कारियर कांसलिंग नहीं दी जाती है अगर आप कांसलर के पास जाते हैं तो आपको भी कहीं छो कि क्या नए चेंज़ आ रहे हैं युरिवर्स्टी की क्या रिक्वाइमेंट आ रहे हैं जब आप दूसरे एजन के पास जाएंगे आप उनसे पूछेंगे कि एक नर्मल एक सिनारियो बता रहे हैं अभी रिसंक्ली कुछ रहा कि बच्चे ने बोला मैं मैं उसके पास गया म मैंने बोला मैलबन जाना है मैलबन माम में को स्टेट बता दीजए तो वो केती है न्यू साउथ वेल्स तब बच्चे ने का कि माम वो तो विक्टोरिया में है तो कुछ असी जनरल इंफरमेशन जो कांसलर के पास भी नहीं है डॉप में सजायस्ट करते हैं के geldके पास जाते हम जा greeting उस बच्चेंट कांसलर के पाइजा प्रूरी च्रण माम में कंशलर से संजी कितना औरदी है बिल्कुल मैं थेगरी कराएंगा भूमिका नाल बिकॉज आज ये वापर रहे हैं उहों काउंसल कर रहे हैं जिननों खुद नॉलेज नहीं है खुद पता नहीं प्लस टू कीती है या ग्रेज़ेशन कीती है गाइड कर रहे हैं यहों मास्टर्स आ ले आ रहा हूं जिड़े रस्ते आप ही नहीं कई हो किमेदा साकते नहीं किमेदा है तो यह चीज़ां बहुत ज़रूरी ने बहुत बढ़िया कल कीती है थे भूमिका ने एक्ट्रे देखना ज़रूरी है जिड़े काउंसलर तो तुसी काउंसलिंग ले रहे हो उन्हों आप नॉलेज है उन्हें आप कदी ओधे बारे सर्च कीती है आप कदी विजिट कीता है आप वह अपडेशन्स रख रही है के नहीं सदेना लाई ग्लोबल ऑपरचुनिटी टीम तो हमेशा ही कोशिश रही है अलग लग समेंते अपने एक्सपर्स नों भी थोटे तक पचा के उन्हादी नॉलेज भी थोटे तक दिखाई जावे तक थोनु पता लग सके प्रॉपर्ली जडे तोनु कांसल का रहे ने उन्हां नॉलिज के नहीं है उन्हादी एम्टी वेना मौजूद ने सिधार ती जिना दा इस सारा ही जड़ा मैं कहूंगा इन्नी बड़्डेई इना जड़ा चाल रहा है कोशिश है इना चाल रहा है और युट प्रॉपर सविशेज पॉलिशी सही बना देनी सथार जी जड़ी जड़ा भॉमिका ने कीती हमोट तग आज मारकेड़ थास नेरियों जमें कॉंसलर्स ने जड़ा सिलियन गाइड कारे वो प्रॉपर ने जड़ा जान दा जड़ी जड़ा जड़ार्य का रहा है तो पदानी आप लस्तु कीती है, डिप्लोमा कीता है कि ग्रेजेशन कीती है कितना इस चीजदा मेल देख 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 अमजी एथे मैं टीविच परली बहुत भार कहा है थे श्टूरेंस तो गुम्रा करम लिगाला है थे फॉम्माय प्रस्पेक्टि आप लिगाला है वोदी नॉलेज़ बेस की खोने चाहिए और की खुद करना पड़े है और की इनिवरस्टी फिच किया है वेखन या नहीं वेखन गया फॉर एक्जांपल ग्लोबल ऑप चुन्तिता मिजॉरिटी ऑफ देखाफ है वेरी वेल एजूकेड़िट है उत्तो ब मतलब वक्ष कंट्री इस पैशलिस पंदे या वो कंट्रीज होकर आया है ताकि उन्यूरस्टी इस बारे पता लगे चांपसेशिप्स बारे पता लगे लोकल लिविंग कंडिशिंस जॉब्स वीजास तबारे पता लगे उत्तो बाद भी गिव देफ्ट ट्रेनिंग वेल प्रिपेड स्टूडेंट ते मैं को गर मनना मन जी कि जड़े स्टूडेंट ग्लोबल तो जाना है उदा करियर साथे हाचा है ते साथे जिम्मेदारी बन दी है कि आप अपने स्टाफ में चंगा ट्रेंड करिये कि आप एक करियर बनाई यह के बहुत वजी कल गी ती क्य तरह दे जड़े खाब हो देना जुड़े होई ने भी साथा बच्चा कुछ बनेगा तुसी अपने च्छोटे जे लालच पिछे जे उनू बरबाद क्या सकते हुए इस तो बड़ा पाप भी गोई नीगा जे आप आप जे लॉजिकली कल करिये सो काइंडी जे नहीं पता जवाब दे दी ऊचेंगे कंसल्टनेंट गायड कार दो इक बच्चे नू कटो कट मिस गाइड ना करो जिड़े कार रहे ने सभी गाइडेंस जड़ी बच्चे बच्चा उनी जरूरी है क्योंकि एजेंट दा या कंसल्टन्ट काम केरियर कांसलिंग दा है प्रॉपली जान कि ओना दी ठेंकिंग की है अप्डेशन की ने ओर बारे थोड़ी जान करीच चाहूंगा अमन जी अगर आप करते हैं कि कि अगर आफ फुल फॉर्म देखें, सिंप्लिफाय स्टूर्ट वीजा प्रसेस फ्रेमवर्क जिसके अंदर वो यह नहीं कह रहे हैं कि हम पंजाब बोर नहीं लेना चाहते हैं, वो यह नहीं कह रहे हैं कि हम सी बीसी बोर नहीं लेना चाहते हैं, हाँ रिक्वाइमेंस में कह साथ पीजा डालते हैं अगर मेरे 12 में ही 60% है जो जिसके पास साइंस नहीं था जिसके पास IT नहीं था उसको आप आईटी प्रोड़क्ट बेच रहो क्योंकि S.O.L. लिस्ट में है S.O.L. लिस्ट में मुझे पी आईटी प्रोड़क्ट दे दो लेकिन तुम्हारे पैस वो नौलेज ही नहीं है S.O.L. लिस्ट है कि नहीं पास्ट लेविच हो दा सब्जेक्ट पड़े है कि नहीं जब रिजेक्शन आए तब उन एजेंस ने मार्कें वैल्यू आगई कि मेरे भाई को पता है मेरा तब भाई का रिजेक्शन आ गया जी कैनड़ ट्राइप लेव ऐस्ट्रलिया पास्ट गो नहीं नहीं वो एसा नहीं है वो यह है कि आपको करेक्ट इंफरमेशन नहीं मेली या आप अपक्ट्छली ओव डिमांड नहीं कर रहे हैं ते है या कोई भी ऐसा कोर्स नहीं है जिदे ग्रेंटेट तुसी पढ़ोगे तब पी आरी होदे भी अगे रुड़न डेगुलेशन नहीं होदी अभी टर्म्स एंड कंडिशन ने पास आउट हुंदे पी आर किसे नहीं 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 है जो खासकल जे अपा गलकरी ऑस्टेलिया पुस्ट कहिंदे है भी यू आर कमिंग एज जेनुएन टेंपरेरी एंट्रेंट जी टी यू के तब इक मेंट नहीं कर रहे हैं तुसी यह पढ़न आरे है तुनों पी आर मेलेगी जी टी नहीं लेके भी काफी निया हुए हैं अब श्याद इज ज़े जा रहे हैं सारी बक हैं जिसके इंदर जी टी क्राइटिरा के इंदे यूनिवर्स्टी इसको डिवाइब टर दिया गया है हाई कमेशन ये चाहता है अगर आप काटिगरी वान इटरी तना किरेश में जा रहे हैं जहांसेर्शन रिक्वारिमेंट्स कम हो जाती है यह अमनी एकाडिमिन्स घं प प्रफाइमिंट कम हो जाती है वहाँ पर आपको अपना अकेडमिक प्रोफाइल अप्लोड करना होता है आपको ओफर लेटर सी ओर अप्लोड करनी पटे है जिसको हम रिस्पीस रिसीट कहते हैं उसके अलावा आपको फिनांशियों के बारे में सिर्फ बताना पड़ता है को ही कह रहा है सच अच अच उनिवर्स्टी को रिस्पोंसिबिलिटी दी है कि आप इसके सारे फिनांशियों के अगर फिनांशियों सारे ओके हैं बच्चे के 6 मंथ पुराने हैं उसके जीपीएफ में जनरल प्रविदेंट फंड जैसे एक्ट्रेलिया के अंदर उसके नहीं होता है, एक इडूकेशन बाद में ब्लॉक कर वा दिया जाता है, तो प्रेफर उनिवर्स्टी आपको यह जात बहुत जादा बच्चों के इंटर्व्यूज हो रहे हैं तो बच्चों को बहुत इंपॉर्टन है कि A.L.L.1 की उनिवर्स्टी जा रहा है, जैसे बहु कुछ नाम बता दीजे, University of Melbourne है, A&U है, University of New South Wales है, या Monash University है, ये सारी couple of universities, RMIT और ये सारी. Global Opportunities हरे नाल कामकार? हाँ, couple of universities, yes, we work of all the universities, almost. All the universities, you can come across. We will not give you the university, हम AL1 के सबसे, AL2 के सबसे, थी के सबसे नहीं देंगे. हम लोग पहले कोशिश करते हैं, बच्चा खुद अपनी research करें, जब आए हमारे पास, कि मेर को ये कोस चाहिए, अगर उसको नहीं समझ आता है, we always make sure कि वो कोस content पड़े, कि वो आगे जाके उसमें survive कर पाएगा, नहीं पड़ पाएगा, और मैंने खुद भी counselling, counsellors को training दिया है, मैं उनको जरूर बता दिया कि प्लीज बच्चे को पूरा content खोल के दिखाओ, उसका career perspective दिखाईए, even we always ask student कि आप, there are few websites which are promoted by government, seek.com.au, ये job portal है, कि आगे जाके job perspective देखिए, क्योंकि universities आपको जब offer letter देते हैं, आपको interview करेंगे, interview में ये questions बहुत expected होते हैं कि आपका job, आपका annual income कितना हो सकता है, what kind of jobs you can find, this is something which is very important, बहुत जादा important रखता है, और अगर आप AL2 में जा रहे हैं, तो आपके financials extra जाएंगे, ऐसा नहीं कि कुछ change आजाएगा, सिफ आपके financials अप्लोर हो रहे हैं, जो anyways university, AL1 वाली भी check करें, AL2 भी check करेंगे Profile बहुत जादा है, जब हैसी high commission देविच case लाग जानदा है, अगर profile weak है तो वो reject होगा, AL1 में भी reject होगा, AL2 में भी होगा, AL3 में भी होगा, और जिदा visa नहीं देना जाजाएगा, बिल्कुल आएगा, AL3 में सबसे जादा पंजाब में बहुत जादा confusion है, AL3 की universities के साथ visa नहीं आता है, जसमें financials जाते हैं, एक साल की fees पहले मंग ली जाती है, उसमें visa नहीं आएगा, नहीं जी हमने जाना नहीं है, पंजाब ही भी खाल करी है, जी खासकर साथ कुछ वीरा ने तहीं भी अड़ोटाइज करना शुरू कारता है, वे उससे लिए फंट दी लूड़ देंग, जालो उना दी आपनी strategy है, बट असी कहांगे सही guidance देओ, सही guidance देओ, जाओना बच्चे नूग गाइड करो ताकि सही information दो पॉँच चाहे, तही बच्चा एक सही decision लें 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 कैपबल हो पाए, सड़ी हरो शो करके ही बेंती रहें दी है, सड़ी agent consultant वीरा नो भी क्योंकि ओ भी ये शो नो ज़रूर देख देने, तो kindly सही guidance बच्चे तक तो ज़रूर पचाओ, काफी parents भी ये शो ना जुड़े होई ने, काफी बच्चे भी जुड़े होई ने, उना भी आप भी research करो, agent बारे, जेड़ा थो नो guide कर रहे है, properly नो knowledge है या नहीं है, ग्लोबल opportunity दी मैं गल कर रहे हैं, बोलो एक काफी बड़ा प्राड़ा करन जा रहे हैं, ग्लोबल mega education fair कर रहे हैं, जेदर विच काफी ज़धा universities, colleges नो विजट करवाया जा रहे है, तुसी direct college universities देनो माइं देनो representatives न कर रहे हैं, नो मेनू अमरेच सर, दासनू जलंदर, ग्यारा लोदयाना, बाराच चैंदिगार थे, चौदा तरेक डैली, इना तरीकां देविच ग्लोबल education fair कीता जा रहे है, जेदर विच हर ओ कंपी जेतर तुसी जाना चाहोगे, तो डारेक रिपर्सेंटेटिव तो नो मिलन की, ओर एड्वेंटेजी की रहे हैं, बुमिका जी पहले रोटे तो जाना चाहोगा, जब आप education fair में आते हैं, हम आपको ये suggest करते हैं, कि आप पहले हमारे office आके visit कर लो, आप वहाँ पर information ले लो कि मेरे को इस country में जाना है, ये course करना है, आपको counselor guide करेगा पहले ही, प उनकी requirements ही नहीं है, आप counselor से तो जरूँ शेयर कर पाओगे, और fair पे आप देखोगे, बहुत बच्चा आता है, यूजरी आप tendency देखोगे, 700-800 बच्चा walk-in करता है, बिल्कुल करता है, जो तो चुछी मारा lawyer नों काल करेंगे, वो जरूर थो नों गाइड कर पाएगा, पी यूनिवरस्टी जो आपको application के तौर पे reject भी कर देती है, क्योंकि आपकी genuinity देखना चाहते हैं, intentions नहीं है, वो आपको महीं माना कर देगे, जबकि आप 68% के साथ आए हैं, आप बैचलर में, वेल्थ में आए हैं, तोड़ा कहना है, जेड़ा seminar विजट करना चाहूंदा ह पहले आके कुरी assessment करा लगे, वो सावनाल तुसी डेट कर दोंगे, यूनिवरस्टी जा रही हैं, तुसी नहीं मिल सकते हैं, वहाँ पे कितना खर्चा आता है, आप ये चीज़े पूच सकते हो, पर तुसी डिरेक्ली जदो विजट कर देगे हैं, वेल्चे नहीं कहना चाह हार एकनम तुसी मेल भी नहीं होद है, क्योंकि हर एकल थोड़ा relevant course नहीं है, हर एक को तुड़े relevant जड़े एकोड, जड़े जड़े, जड़े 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 je opposite है, जड़े जड़े option नहीं है आपक्सिमेटी थाउजन स्टूटें ने विजिट कीता सी गाफी इन ट्रस्ट वी सी बच्चे आदा बट मैं डेली जदो विजिट कीता एक देखा है बच्चे अवेर बहुत सी बच्चे अपना कॉलेज कूर्स हार इक चीज कॉंटेंट्स रिसर्च करके है हुई सिगे हुन तो आपके देखतर वाकिन करें आके स्पेशलिस कांसलेस नो मिलके कांस्किन लें नाकि जदो एक्जबिशन थे हां तो एपसलिटली और नो पता है कि वह ने केड़ी इनिवर्स्टी ते जाना थे करें कोर्स ते कांट्री जाना है बट कई बार स्टूड़न्स बिजिए है जड़े नहीं विजट कर सकते ऑफिस एग्जबिशन थे मेरी स्पेशलिस टीम उते होंगिया करें कांसलेस दी जड़ी स्टूड़न्स थे नंबर मैच करके उननों इनिवर्स्टी ते कंट्री रेफर करती है तो थे कांसलिंग करके देलिकेट्स नो मिलते हैं बच्चे लो तो बच्च देल आप हैं कि अग्या आप्टिकेशन शाएं और मैच चीज तो आप करके आपड़ी स्टूड़न्स दी जा रहे हैं बच्च जड़ी तो आप लग विजब विजट करता हैं हर कंपनी समिनर करा रही है हरे स्टाइव जेन हो अलमस्स ने सारी जान दे लिए ब कर रहे हैं फीस वेवाफ मिल जाएगी ऑंसपाट ऑफर लेटर मिल जाएगी चलो माड़ी का नहीं जे मिल दिया बट जदो एक कॉंप्रोमाइज होंदा ना सिर्फ एक पांच जार पिछे जड़ी ऑफर लेन पिछे अपने फ्यूचर देनाल अपने कोर्स देनाल ओ कितने कित देनाल जाएगे उस चीज़ बारे की कहना पर एट सो हुआ है फर्स्ट फर्स फर्माइजी मैं स्टूरेंट्स साड़ी एक्जिपिशन से आदे और उननों सब एक कंट्री ते एक यह दो यह चार इंस्टूशन से चॉइस नहीं मिल दी साड़े को सौत और ज्यादा यूनि करना कि गया किल्स झाल यह को साड़े कुल यहीं कहां करें, कि डिवस्टू सबसे पेहले ऊपनी सेक रिक पर रिसरच कर रंते रह नहां है वो किनगे साला ह्फ काम करें किले इंस्टूशं साल करें कांरा हएं जेडिलिस्ट है ओटीफाइन कर दिया कंसल्टें दी काटेगरी कंसल्टेंट दी स्टैनि का सदी रेपिटिशन चंगी इनुवसी चंग चंगे एडिकं अल फिक राके बेस्ट विज ट्रैक रिकॉर्ड की है और किनने बिक्चे शोर्ट के पे चुका है उत ओ तो बाद टो है वाजूबी बॉजुब को तरी चुने लोगल उपरचुनिटीरो अपनी सबसेट्विस लहिंगा उन्हा दा ग्लोबल उपरचुनिटी बारे और टीम बारे की कान और हुष भाष भाषूने इसके लंक है को भूब आप दिए अपर तू चलिज के अपाट के लिएप लिए और चप्राइब के लिए लिएगोम धूबैंप लिए आप्सार जिए हूं एका यह चास्टों चाहर अपर्ति Chalak And then yeah so whenever I come to the global opportunities I feel like the people who are here are friendly and mainly the counsellors and other people who like help in each and every step. Not only this branch even the head office people call me and ask for like whenever I ask for guidance they help me out. यह मैं तक पर आउन आपिस तूहारीश जो रहा हूं लुड़ख़्य। मैं आपिसे पर सब्सक्राइब म्रम ग्राइब पर नुड़ में आपिस्टाइब खालेश वंड़य। जाने बाद जाके फर्दर चुट रड़ी करें अफ्टर एक मैं काफी इड़ नाड कांप तो दीजे रही मैं एक गज एड़न को फास के डियरी रफ्यूजल वाली बाद वेच मेरे प्रेंच ने मेरे कंसर्ड किता अगलोब लॉट्यूटी जाके विजिट करो और में काफी विजिट ने तो मेरे रिटर्ण्स ने विजिए हमायो य데। मैं अगलोब लॉटी जाके अभी गैदॉर्ण काफी परफ़ य। जाड्रंस देती हैं प्रहण में नू वेड़न नीगे श्यूलऑ स्वेट इन्पेंट दू ने देंगी आर्ट स्वीच्ण लाईंसम लेक्ट यहां से लिकार के मैं बड़ा कोशिया देना दिलोगानमार करता हैं मैं आपने सारे प्रेंट्स में रिप्मेंडेट करता हैं कि तुसी ग्लोबल ऑप्रचुनिटीस आपके विजर्ड करो इना रिया गाइडलेंस प्रॉपर बच्चेन गाइडलां देतीया जालिया इंटर्वी उक्राप्रेश में रही जालिया स्टाफ बड़ा पॉप्रेटीव या सारा थे थेंक यू है लो अब्रीबन मेरा नाम लप्मर बर्मा वा ते मेरे छे बैंड आये ने के मैं ग्लोबल ऑपर्चुनिटीस तो बोरे हैं वा इस वक्त ते मेरा वीजर आज क्या वा देखो तो इस सारे मैं कही जगा तो एक्स्प्लोर कीता इंटरनेट ते जागे एक्स्प्लोर कीता कही जगा ते गया मैं कही जेंड नू मिलेया बट मेनू एह सब तो वदिया लगे एजंट ग्लोबल ऑपर्चुनिटीस जो के ब्राच मैनेजर ने गे इत्तों दे रिवंदर कौर उनना ने ब मैं सारे नुए सिजेस्ट करदा हुआ कि प्लीज तुसी इत्थे आओ ते कंसर्ड करो अपने वीजे ली ते होफुली तुसी भी जा साग देओ कैनेडा ते पका थुड़ा शिवली आओगा वीजा यह बहुत है ट्रीट कर देने मैं सारे नुए कहना वाँ के तुसी मैं पावल जुद्कार है मैं बनाराधी रियनवाली है आई गाट मैं वीजा जसें 15 देज विद अफ ग्लोबर अपरचुनटीज लुद्याना में मेरे कुछ रेल्टिव और फ्रेंड्स ने सुझेस्ट कीता कि ग्लोबर अपरचुनटीज लुद्याना बहुत बदिया सर् और मैं सारे फ्रेंड्स ने स्टूरेंट्स नो ही स्जेस्ट करना चानी है कि एक वारो ग्लोबर अपरचुनटीज लुद्याना जूरूर विजट करनी क्योंकि इनन दे सर्विस बहुत बदिया है और फीस भी इनन दी बहुत जादे कट है तो आई वुद लुद लुद्य मैं करने करना चाहंग सी कि आपकर लिए में से और ना अपना एक्सपिमिश की तीमवी बहुद लोग थोड़े तोड़े तक सांजा की ता वीजा लेके अपनी खुछी भी थोड़े तक सांजी कीती है एक माँ खास गाल दाज मां ग्लोबल ऑपर्चुनिटी दी कोई भी सर्विसेज दे चार्ज नहीं नहीं कोई प्रसेसिंग फीस नहीं है तुसी एना दा विजट करके इवन सेमिनार दा विच भी फ्री ऑफ कॉस्स एंट्री है उस तो बाद भी सर्विसेज फ्री ने कोई भी सर्विस भी लेड़ा चाहने हो इनने तक अप्रा राप्ता कायम कार साकते हो शो दा समानी एलाओ का रहे डिसकेशन अग्यवदा अंदिली सो इजात लवांगे जी सर अपने दोस्ता मने देवजाज़त तानवाद सास्विकाल